नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार कोरोना के गिरफ्त में लगातार जकड़ता जा रहा है। जो नए आंकड़े लगातार सामने आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे होंगे कि वो 2000 से ज्यादा के आ रहे हैं। आज जो नया अपडेट कोरोना का आया है वो भी 2000 से ज्यादा का है। 2328 नए संक्रमित मरीजों की पहचान पिछले 24 घंटे में बिहार सरकार ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार हुई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार 28 जुलाई को 1528 केसेस रिपोर्ट किए गए, जबकि 27 जुलाई और उससे पहले के 800 केसेस भी पिछले 24 घंटा में ही सिस्टम में अपलोड किए गए हैं। इस तरह दोनों को जोड़कर कुल आंकड़े हो जाते हैं 2328। बिहार में इसके साथ ही अब कुल आंकड़ा संक्रमित मरीजों का पहुंच गया है पैंतालीस हजार नौ सौ उन्नीस पर, यानी लगभग छियालीस हजार के आसपास। किस जिले से नए मरीज कितने मिले हैं पहले एक नजर उस पर डाल लीजिए। हमने 27 जुलाई और 28 जुलाई के आंकड़ों को जोड़ दिया है और जोड़कर सभी जिलों के जो नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है उनका डेटा तैयार किया है। तो नए जो कोविड नाइन्टीन के मरीज मिले हैं उनमें अररिया से 48, अरवल से 22, औरंगाबाद से 109, बांका से 20, बेगूसराय से 70, भागलपुर से सत्तावन, भोजपुर से 161, बक्सर से उनसठ, दरभंगा से 21, ईस्ट चंपारण से 76, गया से 72, गोपालगंज से 42, जमुई से 24, जहानाबाद से 38, कैमूर से 37, कटिहार से 65, खगड़िया से उनसठ, किशनगंज से 40, लखीसराय से 9, मधेपुरा से 29, मधुबनी से 33, मुंगेर से 37, मुजफ्फरपुर से 34, नालंदा से 116, नवादा से 29, पटना से 337, पूर्णिया से 70, रोहतास से 125, सहरसा से 32, समस्तीपुर से उनचास, सारण से 120, शेखपुरा से 25, शिवहर से 17, सीतामढ़ी से 12, सिवान से तिरपन, सुपौल से 30, वैशाली से चौवन, वेस्ट चंपारण से संतानवे। इस तरह आज के जो नए संक्रमित मरीज कोविड नाइन्टीन के कंफर्म्ड मामले मिले हैं उनकी संख्या है 2328। बिहार में जांच के दायरे को बढ़ाने के लिए मुख्यमंत्री लगातार प्रयास कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को लगातार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि जांच का जो दायरा है उसे बढ़ाया जाए। सभी अनुमंडल अस्पतालों में भी जांच कराने की और कोविड के जो बेड हैं उसकी व्यवस्था करने की भी बात कर रहे हैं। अब एक और खबर निकल कर आई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जांच के दायरे को बीस हजार की जगह अब पच्चीस हजार जल्द से जल्द पहुंचाना चाहते हैं और इसके लिए रैपिड एंटीजन जो टेस्ट है उसमें बढ़ोतरी की बात कर रहे हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं कि रैपिड एंटीजन टेस्ट में बढ़ोतरी से ये तो हो सकता है कि जांच का दायरा बढ़े, जांच की संख्या बढ़े, लेकिन एक और चीज है रैपिड एंटीजन जो टेस्ट होता है कि उसके टेस्ट को शत प्रतिशत सही नहीं माना जाता है।
रैपिड एंटीजन टेस्ट से उनका जांच किया जाता है जो या तो जिनमें लक्षण होते हैं या फिर जो किसी संक्रमित मरीज के कांटेक्ट में आने की शंका होती है जिनमें, या कहें कि कंटेनमेंट जोन के व्यक्तियों की रैपिड एंटीजन टेस्ट किट से जांच की जाती है ताकि उनके बारे में पता लगाया जा सके कि वे कोरोना से ग्रसित हैं कि नहीं। लेकिन अगर वो पॉजिटिव आते हैं रैपिड एंटीजन किट टेस्ट में, तो अगर वो पॉजिटिव आते हैं तो उनकी जो इलाज है वो शुरू कर दी जाती है कोविड नाइन्टीन की। लेकिन अगर वो निगेटिव आते हैं रैपिड एंटीजन किट टेस्ट में तो फिर से उन्हें आरटीपीसीआर टेस्ट करने के लिए कहा जाता है। आरटीपीसीआर टेस्ट भारत में कहा माना जाता है कि सबसे जो है सही रिपोर्ट कोरोना पर कोविड नाइन्टीन की जांच की सबसे सही रिपोर्ट आरटीपीसीआर टेस्ट देती है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए सरकार को कि आरटीपीसीआर टेस्ट को बढ़ाए, क्योंकि हाल में दिल्ली हाई कोर्ट ने इस पर दिल्ली सरकार से सवाल भी उठाए थे कि आप रैपिड एंटीजन किट, दिल्ली में लगभग अड़तीस से चालीस हजार रोज जांच हो रही है, तो उसमें रैपिड एंटीजन से टेस्ट ज़्यादा हो रहा है, तो हाईकोर्ट ने उनकी फटकार लगाई थी दिल्ली सरकार की कि रैपिड एंटीजन टेस्ट की संख्या बढ़ाने के बजाय आप आरटीपीसीआर टेस्ट की संख्या बढ़ाएं, क्योंकि वो सबसे सही रिपोर्ट देती है। रैपिड एंटीजन में हो सकता है कि गलतियां मिल जाए, चौदह प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत इस बात की संभावना होती है। बिहार में संक्रमण का दायरा तो लगातार बढ़ता ही जा रहा है, ये तो आप देख रहे हैं। लॉकडाउन की परिधि भी बढ़ती जा रही है। बिहार फिलहाल जिस तरह से परिस्थितियां हैं वो खुलने के लायक बिहार अभी बच है नहीं, इसलिए घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क का उपयोग कीजिए, जो नियम बनाए गए हैं बचने की, आपकी सुरक्षा के, उसका पालन कीजिए, खुद सुरक्षित रहिए, बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग जरूर कीजिए। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।